कि संगठन की जब जब आवश्यकता पड़ी है संगठन की, हमेशा आदरणीय प्रधानमंत्री जी का हमको नेतृत्व मिला, मार्गदर्शन मिला और समय मिला है। वह हम सबको अपने व्यस्ततम समय में भी जब भी पार्टी ने उनसे कोई आशा रखी, वह हमेशा हम सबके मार्गदर्शन देने के लिए हमेशा उनका हमको समय मिलता रहा है। मैं अपनी ओर से और सभी पार्टियों की, पार्टी के कार्यकर्ताओं की ओर से उनका धन्यवाद करता हूं, क्योंकि उनके मार्गदर्शन से पार्टी को हम ताकत दे पाते हैं और पार्टी को आगे बढ़ाने में हम, हम सब लोग अपना योगदान कर पाते हैं। मुझे याद है कि पिछली बैठक में आप आए थे और आपने हमें मार्गदर्शन दिया था और आपने लंबा समय हमारे साथ गुजारा था और जिसमें आपने पार्टी के कार्यशैली, रीति नीति, पार्टी की संस्कृति, पार्टी की कार्य पद्धति, इन सारे विषयों में आपने हम सबको बहुत तफसील से सारी बातें बताई थी। मुझे याद है कि आपने हमें उसी बैठक के अंदर कार्यकर्ता के संस्कार और कार्यकर्ताओं के संस्कार का प्रतिपादन और किस तरीके से हम आगे आने वाले कार्यकर्ताओं को संस्कारित कर सकें, इसके भी आपने हम सबको बहुत कारगर उपाय भी बताए थे और किस तरीके से पार्टी को मजबूती की ओर ले जाया जा सकता है, इस पर आपका हमको मार्गदर्शन मिला। हम आपके धन्यवादी हैं कि कोविड के संक्रमण काल में जब सभी राजनीतिक दल एक तरीके से Lockdown हो गई, एक तरीके से क्वारंटाइन हो गई, एक तरीके से आइसोलेशन में चली गई और सिर्फ नेता भी ट्विटर पर दिखे, ऐसे वक्त पर आपने हम सबको Seva hi Sangathan का मंत्र दिया और Seva hi Sangathan के मंत्र से भारतीय जनता पार्टी के करोड़ों कार्यकर्ताओं को कार्य करने के लिए प्रेरित किया। और हमें इस बात की खुशी है कि आज भारतीय जनता पार्टी का एक एक कार्यकर्ता आपके बताए रास्ते के को समझते हुए और उस पर चलते हुए वो उसने इस इतिहास में दर्ज कराया कि जब जनता को कोविड में आवश्यकता थी तो समाज को साथ लेकर के Seva hi Sangathan के माध्यम से करोड़ों लोगों तक पहुंचने का और उनको राशन पहुंचाने का, दवाई पहुंचाने का, उनके दर्द पर मर्म लगाने का जो मंत्र आपने दिया उसको भारतीय जनता पार्टी ने बखूबी निभाया। मैं अपना सौभाग्य मानता हूं कि हमें पल पल पर आपका मार्गदर्शन मिलता रहता है।